मेरे सभी बड़े व छोटे भाई बहनों का mk Jaiswal online classes में तो स्वागत तो है ही है, लेकिन आज जो है SCIENCE की दुनिया में ताबड़तोड़ स्वागत है। मेरे भाई आप लोग जो है SCIENCE को लेकर के परेशान हैं, ध्यान दीजिएगा। SCIENCE को हम लोग अभी जो यहाँ पर ना कच्चा चबा के खाएंगे, ध्यान देना। ये जो है यूपी, ठीक है, ट्रिपल एस सी जो पेट का जो एग्जाम जो होने वाला है मेरे भैया, ठीक है, उसके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है मेरे भाई। अब ध्यान देना, हम शुरुआत करते हैं मापन से। हम सब कुछ पढ़ेंगे, मापन पढ़ेंगे, सार्थक अंक पढ़ेंगे, कोटिमान पढ़ेंगे, गति पढ़ेंगे, बल पढ़ेंगे, जो भी आएगा मेरे भाई सबको सब हम लोग जो है कच्चा चबाएंगे। सबको हम लोग क्या करेंगे, कच्चा चबा के खाएंगे, ठीक है। बस देखते जाओ। देख मेरे भाई, अब मापन आ गया तो मापन के अंदर जो है पहले आता है भैया मूल राशि। क्या होता है? मूल राशि। हम लोग जो है इसको ना पता है क्या कहते हैं, पापा जी कहते हैं। ये पापा जी हैं। क्यों भैया? क्योंकि ये जो है किसी पे निर्भर नहीं करते हैं, ये स्वतंत्र होते हैं। अच्छा ये बात है। और जो पापा से जो पैदा होते हैं ना, उसको हम लोग कहते हैं व्युत्पन्न राशि। क्या कहते हैं भैया? व्युत्पन्न राशि कहते हैं। ये तो बात हो गया। अब ध्यान देना, मूल राशि की जो संख्या होती है ना, अब जो है सात है, लेकिन 1960 तक जो है, ठीक है, छः ही था। फिर बाद में 1971 में, ठीक है, एक और बढ़ा दिया गया जिसका नाम है पदार्थ की मात्रा। पदार्थ की मात्रा, ठीक है ना। इसका जो है मूल मात्रा क्या होता है भैया, जल्दी बोलो, मोल होता है। अभी इसके बारे में ताबड़तोड़ होगा, न कोर्ट होगी न कोई सुनवाई होगा, सिर्फ यहाँ पर ताबड़तोड़ होगा, रफा दफा होगा। देख मेरे भाई, यहाँ पर लंबाई हो गया, द्रव्यमान हो गया, समय हो गया, ताप हो गया, अच्छा विद्युत धारा हो गया, ठीक है। और एक मेरे भाई है क्या, जल्दी बोलो, ज्योति तीव्रता है। आपके पेपर में पूछ देगा कि भैया आप मुझे ये बताइए, चार विकल्प दे देगा, समय को, ताप को, विद्युत धारा को, और एक चीज़ और दे देगा क्षेत्रफल, कहेगा इसमें से व्युत्पन्न राशि है। तो मेरे भाई ध्यान देना, इन सातों को छोड़ करके जो आता है वो क्या कहलाता है, व्युत्पन्न राशि कहलाता है। ये ट्रिक है, याद कर लो। इन सातों को छोड़कर जो आएगा ना, सब क्या कहलाएगा, व्युत्पन्न राशि कहलाएगा। अच्छा ये बात है, मतलब लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा क्या है भैया, मूल राशि है। और क्या बोलोगे, 1960 तक जो है इन छह को ही लिया गया था, लेकिन 1971 में पदार्थ की मात्रा को भी शामिल कर दिया गया था, जिसका मूल मात्रा क्या होता है भैया, मोल होता है। इसका एग्जाम्पल दीजिए, इसके एग्जाम्पल अनंत हैं।
किसको किसको याद करोगे? लेकिन ध्यान देना, क्षेत्रफल भैया, क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। ध्यान देना, ये जो है क्षेत्रफल किससे पैदा हुआ है? देखो पापा से, लंबाई है ना, तो इसी लंबाई में मेरे भाई दूरी भी है, विस्थापन भी है, चौड़ाई भी है, ऊंचाई भी है, सब शामिल है। तो वे राशि जो मूल राशि से जो पैदा होगा उसको क्या कहेंगे? व्युत्पन्न, उत्पन्न हुआ है। आयतन हो गया, ठीक है, चाल हो गया, वेग हो गया, मतलब बहुत सारा है। बस दिमाग में ये फिट करना, क्या फिट करना कि भैया इन सातों को छोड़कर जो आएगा क्या कहलाएगा? व्युत्पन्न राशि। इतना बताया। अब ध्यान देना, अब बात करते हैं भैया, आप कहोगे अदिश राशि सदिश राशि के भी बारे में बताइए, तो भैया आस्ते आस्ते जो है आ रहा है, इंतजार कीजिए, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर मूल मात्रक क्या होगा भैया? मूल मात्रक क्या होगा? अच्छा, मूल मात्रक और एक आता है व्युत्पन्न मात्रक, इसी का, ठीक है ना मेरे भाई। तो ध्यान देना, मूल राशि को व्यक्त करने के लिए जो मात्रक तुम यूज करते हो ना भैया, उसी को क्या कहते हो? जल्दी बोलो, मूल मात्रक कहते हैं। तो लंबाई को मापने के लिए क्या प्रयोग करोगे? मीटर। अच्छा, यहाँ पर ताबड़तोड़ हो रहा है मेरे भाई, ठीक है, रफली टाइप हो रहा है, बस को सुनते जाओ। अब देखो द्रव्यमान को क्या बोलेंगे भैया? किलोग्राम। समय का सेकेंड, समय का सेकेंड। ताप का केल्विन, ताप का भैया क्या होगा? केल्विन होगा। पूछता है पेपर में ताबड़तोड़। विद्युत धारा का क्या होगा? जल्दी बोलो भैया, एम्पियर, एम्पियर होता है विद्युत धारा का। ज्योति तीव्रता वाला भी एग्जाम में कच्चा चबा के खाने के लिए आता है। क्या बोलोगे? कैंडिला। क्या बोलोगे भैया? कैंडिला बोलोगे। और सातवां वाला तो आप लोग जान गए हो, पदार्थ की मात्रा का मूल मात्रा क्या होता है? मोल होता है। इतना बात आया। अब ध्यान दो, यहाँ पर आ गया मूल मात्रा, सॉरी व्युत्पन्न राशि का अब होगा तो क्या कहलाएगा भैया? मूल, सॉरी ये क्या कहते हैं? व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। अच्छा, मतलब व्युत्पन्न राशि को व्यक्त करने के लिए जो हम लोग व्यक्त करते हैं मात्रक, जो यूज करते हैं, क्या कहलाएगा? व्युत्पन्न मात्रक कहलाएगा। अच्छा, तो अब भैया क्षेत्रफल बोल दिए तो क्षेत्रफल का हो जाएगा मीटर स्क्वायर। देखो मीटर गुणे मीटर, मीटर स्क्वायर। आयतन का क्या होता है भैया? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई न होता है, लचऊ होता है, लचऊ, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई। तो इसका क्या हो जाएगा भैया? जल्दी बोलो, मीटर क्यूब होगा, ठीक है ना, बहुत सारा है तो ट्रिक से याद करो, दिमाग पर बोझ मत दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद मेरे भाई आता है पूरक मात्रक। पूरक मात्रक, दो पूरक मात्रक आता है, दो पूरक मात्रक ताबड़तोड़ एग्जाम में पूछता है। क्या बोलोगे? बच्चा बच्चा जानता है, एक होता है रेडियन, एक होता है स्टेरेडियन, जानते हो ना मेरे भैया। तो ये पूरक मात्रक है, तो दो पूरक राशि का नाम बताइए। तो रेडियन जो होता है कोण का होता है, कोण का होता है, और ये होता है भैया घन कोण का होता है।
इसको जो है कच्चा चबा के आप लोग खा जाइएगा, क्योंकि एग्जाम में ताबड़तोड़ पूछता है। अब देख मेरे भाई, ये तो तुम्हारा हो गया। उसके बाद आता है अदिश राशि सदिश राशि, इसमें से एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अदिश राशि क्या होता है? वे राशियां जिसको मापने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, ओनली वन मैग्नीट्यूड की आवश्यकता होती है भैया, उसको क्या कहोगे? अदिश राशि कहते हैं। और जिसको परिमाण के साथ साथ ना दिशा भी चाहता है मेरे भैया, वो क्या कहलाएगा? जल्दी बोलो, सदिश राशि कहलाता है। अच्छा ये बात है, तो एग्जाम्पल दीजिए। एग्जाम्पल मेरे भाई बहुत सारा है, तो लेकिन ट्रिक जान लो। जो अभी लिखे थे ना मूल राशि, तो भैया मूल राशि जो आया था सातों, सातों तुम्हारे क्या हैं? अदिश राशि हैं। इसके बाद और भी है, क्षेत्रफल है, ठीक है, आयतन है, ठीक है मेरे भाई, और तुम्हारा जो चाल हो गया, बहुत सारा है। तो ये बात जो है इतना याद कर लोगे कि जो मूल राशियाँ जो होते हैं सात गुना, लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा, ये सब क्या हैं? मूल राशि हैं, लेकिन उसको जो है अदिश राशि का एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। लंबाई को मापने के लिए बस केवल परिमाण चाहिए, दिशा की जरूरत नहीं होती है। इसके बारे में पूरा विधिवत जानना है ना तो प्लेलिस्ट में जाइए, ठीक है, हम पूरा पोस्टमार्टम कर करके उसको हम बताए हैं। लेकिन मेरे भाई यहाँ पे क्या है, ताबड़तोड़ बताना है, ठीक है ना, बहुत सारे जो लेसनों को ताबड़तोड़ कच्चा चबा के खाना है, ध्यान देना। उसके बाद जो है क्षेत्रफल भैया, क्षेत्रफल, आयतन और चाल बहुत सारा है, ठीक है। अब ध्यान दो, परिमाण भी चाहिए और दिशा भी चाहिए। तो भैया आ गया विस्थापन, ध्यान देना विस्थापन, और बताइए वेग हो गया भैया, वेग, विस्थापन के बाद वेग आ गया, फिर त्वरण आ गया, बल आ गया, संवेग आ गया। अरे भैया बहुत सारा एग्जाम्पल है। इसको व्यक्त करने के लिए ना परिमाण भी चाहिए और दिशा भी चाहिए। आपको मैंने कह दिया कि भैया जाइए दीवार को ढकेल दीजिए, तो किस दीवार को ढकेलें, कितने न्यूटन का बल कहाँ पे लगाएं, उत्तर पूर्व पश्चिम कुछ बताओगे, मतलब दिशा की जरूरत पड़ती है, आप लोग समझदार हैं, ठीक है मेरे भाई। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, ध्यान दीजिएगा। अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे भैया सार्थक अंक पढ़ेंगे, तीन मिनट लगेगा, चार मिनट। क्या होता है सार्थक अंक, पहले इसको हम जो है मिटा देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि समय नहीं है मेरे भाई, वीडियो को लंबा हम नहीं बनाएंगे, बस ताबड़तोड़ कच्चा चबा के खाएंगे। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और इस पसीने की कीमत को आप लोग समझिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। UPSSSC PET का एग्जाम देने वाले मेरे भाई लोग ध्यान दीजिए, सार्थक अंक और कोटि मान अब पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले थोड़ी सी बात ये भी जान लीजिए कि मापन पद्धति की जो विधि है ना, एम के एस होता है, ठीक है मेरे भाई, सी जी एस होता है, ठीक है, एफ पी एस होता है। अच्छा, और इसी का जो मॉडिफाई जो रूप है ना, एस आई है, ठीक है मेरे भाई। उन्नीस में लिया गया था एसआई। ये क्या हो गया? अरे भैया जैसी मंडी होगी वैसा भाव करेंगे, जैसी मंडी वैसा भाव। यदि मान लीजिए आपको जो है कपड़ा सिलवाना है, कपड़ा लेना है, तो क्या कहोगे भैया दो मीटर कपड़ा दीजिए, कहोगे ना? वहाँ ये नहीं कहोगे कि दो सेंटीमीटर का कपड़ा दीजिए। अच्छा, और जहाँ पर छोटी दूरी मापना होगा ना, सेंटीमीटर का प्रयोग करोगे। और आप लोगों को ज़मीन लिखवाना है तो क्या कहोगे कि भैया हमको दो मीटर ज़मीन दीजिए, नहीं बीस फुट ज़मीन दीजिए। तो यहाँ पर आ गए, मतलब लंबाई को मापने के लिए मीटर, सेंटीमीटर और यहाँ पर फुट होता है। बात समझ में आ रहा है? और यहाँ पर भैया द्रव्यमान को मापने के लिए किलोग्राम, ग्राम और पाउंड होता है। बच्चा बच्चा जानता है रे मेरे भैया। तो किलोग्राम मतलब समझाइए इसको अच्छे ढंग से। तो अच्छे ढंग से समझना है तो प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए। लेकिन मेरे भाई यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको सब्जी लेना है मेरे भैया तो क्या कहोगे भैया पाँच किलो आलू दे दीजिए, दो किलो जो है बैगन दे दीजिए, टमाटर दे दीजिए, बोलोगे ना, किलोग्राम में हिसाब बारी करोगे। और जब आपकी घरवाली जब आएगी और बोलेगी कि हमको जो कान में झुमका बनवा दो भाई, भाई नहीं सैया जी, तो क्या कहोगे कि दो किलो का झुमका बनवा दें? नहीं, वहाँ पे क्या कहोगे मेरे भाई, ग्राम में कहोगे, दो ग्राम, पाँच ग्राम, दस ग्राम, ये ना कहोगे। तो वहाँ पर आ जाओगे, सीजीएस में आ जाओगे, और ये पाउंड होता है। ठीक है मेरे भाई, अब ध्यान देना। और समय का क्या होता है, सेकेंड होता है। अच्छा, हमने कहा था कि एम के एस का ही, ठीक है, विकसित रूप क्या है भैया, एस आई वाला है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति वाला है। अच्छा, उसके बाद मेरे भाई इसको हम लोग जो है सी जी एस वाले को ध्यान देना, मीट्रिक प्रणाली भी कहते हैं, मीट्रिक प्रणाली भी कहते हैं, पेपर में पूछ सकता है। फ्रांसीसी प्रणाली भी कहते हैं, अच्छा पूछ सकता है। और यह पी एस को मेरे भाई ना ब्रिटिश प्रणाली कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, ब्रिटिश प्रणाली भी कहते हैं। इतना बात आ गया। अब आइए बढ़ते हैं आगे, ठीक है। आप लोग पढ़ते हैं, समझदार हैं, ठीक है। देख मेरे भाई, अब सार्थक अंक आ गया, तो सार्थक अंक के बारे में आपके पेपर में पूछे या ना पूछे, लेकिन इसका एक एग्जाम्पल दे देगा, ठीक है ना, कोई उदाहरण दे देगा, बोलेगा कि इसमें सार्थक अंक है, बताइए। तो इसके मेरे भाई जो है, ठीक है, ये सब चैप्टर हम बना चुके हैं, देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर मेरे भाई ताबड़तोड़ है, ठीक है, बस केवल समझते जाइए, ध्यान देना। जितने भी अंक आते हैं, जितने भी अंक आएंगे मेरे भाई, सब क्या होते हैं, सार्थक अंक होते हैं।
सार्थक अंक होते हैं। जैसे मेरा जो है मोबाइल नंबर है eight three one eight five seven double nine three five. तो भैया इसमें कितने सार्थक अंक है बताओ? सब तो अंक ही दिखाई दे रहा है, दस, दस सार्थक अंक है, आ रहा है। अब देखो भैया दशमलव का खेल, दशमलव का खेल होता है। दशमलव के खेल में मेरे भैया जो है जीरो शून्य को लें कि न लें। अच्छा जैसे मान लो आ गया तीन दशमलव टू जीरो टू, तो भैया ये अंक जो है एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोग समझ जाएंगे। देखो भैया यहाँ पर अंक है, ये भी अंक है, ये भी अंक है ना, इसको तो गिनेंगे ही, लेकिन भैया ये जो बिचवा में जो दबाया है ना इसको भी गिन लेंगे, गिन लेंगे तो कितना हो जाएगा भैया, यहाँ पर चार हो जाएगा। अच्छा एक नियम ये बोलता है कि जैसे यहाँ पर कोई अंक है ना, लेकिन मान लो यहाँ पर अंक नहीं है, zero point zero zero two four आ गया, तो नियम में लिखाया जाता है कि दशमलव से पहले यदि अंक नहीं होता है ना तो उसके बाद के जो शून्य आते हैं ना छोड़ देते हैं। तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, दो हो जाएगा। अच्छा मान लो यहीं पे होता जीरो दशमलव zero zero two four zero three, इसको तो नहीं गिनेंगे, लेकिन देखो इसको गिनेंगे, इसको गिनेंगे, इसको गिनेंगे और इसको भी गिनेंगे, क्योंकि अंक के बीच में आया है ना। ठीक है, अब ध्यान देना, मान लो जो इसके पहले अंक आ जाए तो तब जो है जीरो का महत्व बढ़ जाएगा, ए हमको भी गिन लो, ऐसे होगा। ध्यान देना, two point double zero two four, तो भैया इसको गिनोगे एक दो तीन तो गिनोगे ही, इसको गिने कि न गिने, हाँ गिनोगे, क्योंकि इसके पहले क्या आया है, अंक आया है। बात समझ में आ रहा है ना, इसको भी गिन लोगे। ठीक है, उसके बाद बहुत सारा नियम है। अब यहाँ पे देख लो, जैसे मान लो आ गया, ठीक है, तीन दशमलव जीरो जीरो टू फोर जीरो, ए भैया दशमलव का खेल है ना, तो जो लास्ट में जो आया है क्या जीरो, इसको भी गिनते हैं, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, इसको तो गिनेंगे ही, क्योंकि आप बोल दिए हो कि दशमलव से पहले अंक है, तो इस हिसाब से गिन लोगे। और एक नियम ये भी कहता है कि अंक के बाद ना जीरो आया है दशमलव वाले में तो गिन लेंगे। ठीक है मेरे भाई। और मान लो 2.4 है इंटू टेन के पावर फाइव है ना मेरे भैया, तो 10 के घात को हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में हो, ठीक है, उसका सार्थक अंक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसको मेरे भैया पढ़ लो, पेपर में कुछ भी आ सकता है। UPSSSC PET का एग्जाम देने वाले हो आप लोग ना, तो आप लोग SCIENCE को कच्चा चबा के खाओ mk Jaiswal Online classes में। बस आप लोगों का साथ चाहिए, ठीक है। ये तुम्हारा जो है सार्थक अंक जो है ताबड़तोड़ खत्म हो गया। यदि जिन मेरे भाई बहनों को नहीं आया है ना, तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे लिखा होगा SCIENCE ऑल इंडिया एग्जाम, तीन चार वीडियो बना होगा मेरे भाई, अभी शुरुआत किए हैं ना, तो उसको जाकर के देखिए और कच्चा चबा के खाइए। ध्यान दीजिए, ये तो तुम्हारा हो गया। अब बात करते हैं भैया कोटि मान की। कोटि मान, अच्छा ध्यान देना, यहीं पे देख लो सब। कोटि मान क्या होता है? कुछ नहीं मेरे भाई, बहुत इजी है। जो दस की घात में जो लिखा होता है ना, वही तुम्हारा कोटि मान होता है। लेकिन पहले यहाँ पे समझ लो, देखो 2.4 इंटू टेन के पावर आ गया मान लो जो है सात। ये वाले भैया बोल रहे हैं कि नहीं हम यहाँ पर लिखेंगे आठ, तो लिख लो। ये बोला कि नहीं हम नौ लिखेंगे, तो कुछ भी लिख लो मेरे भैया, लिख लो। तो कोटि मान क्या होगा भैया? टेन के पावर एट ही होगा। लेकिन ध्यान देना, यदि ये वाला जो मान है तीन दशमलव एक छः से बड़ा है, अच्छा, तब इसके घात में ना एक जोड़ देना। क्या करना भैया? इसके घात में एक जोड़ देते हैं। छोटा है तो कोई बात नहीं। जैसे मान लो देखो ये क्या था, छोटा था ना, तो जो लिखा था हम जो वही लिख दिया कि कोटि मान भैया है। लेकिन यहाँ पर जैसे मान लो आ गया फोर पॉइंट वन, ठीक है, सेवन इंटू टेन के पावर नाइन आ गया, तो बताओ क्या होगा भैया? अरे ये तो बड़ा है, तो देखो ये टेन के पावर नौ तो होगा ही, लेकिन इसके घात में एक जोड़े कि न जोड़े? जज साहब से पूछिए कि भैया ये तो जो है इससे बड़ा आ गया, तीन दशमलव एक छः से बड़ा आ गया, हाँ जोड़ लो, तो कितना हो जाएगा भैया? जल्दी बोलो, दस के पावर दस हो जाएगा। आया? निगेटिव में रहेगा तो उससे मतलब नहीं है। जैसे मान लो आ गया, ठीक है, four point three four into ten के पावर माइनस जो है नौ आ गया, तो भैया जो सार्थक सॉरी कोटि मान क्या होगा भैया? टेन के पावर माइनस नौ ही होगा, लेकिन ये तो बड़ा है ना, तो यहाँ पर एक जोड़ दो, कितना होगा जल्दी बोलो? टेन के पावर माइनस एट होगा। कुछ दिमागवा में घुस रहा है? यहाँ पर भैया जो है माइनस नौ है प्लस वन हुआ तो कितना आएगा? माइनस आठ ही ना आएगा। कुल मिला जुला कर मेरे भाई ये हो गया कोटि मान। आपके सवाल में ना पेपर में ऐसे भी पूछ सकता है या इसी को लिखा रहेगा, सूर्य और ग्रह के बीच की दूरी इतना है तो कोटि मान बताइए। तब ऐसे केस में आप लोग क्या करेंगे, दशमलव को एक स्थान पर रख लीजिएगा, रख लेंगे। जैसे मान लो यहाँ पर आ गया भैया, ठीक है, पंद्रह पर आ गया जो है पाँच छः जीरो आ गया। अब बताओ इसमें बताना है कोटि मान, दशमलव कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है। क्या करोगे? देखो यहाँ पर समझ लो कि पॉइंट है, घसकाओ एक दो तीन चार पाँच छः, लो वन पॉइंट फाइव टेन के पावर कितना होगा, प्लस में कि माइनस में? जल्दी बोलो, प्लस में होगा। कैसे भैया? ये जो है इतना लाख था, इसको हम पॉइंट में कर दिए तो लाख में बनाने के लिए छः का ही ना पावर करेंगे, प्लस में, प्लस में करोगे, और यदि हम ऐसे ले जाते तो करते माइनस में। अच्छा अब बताओ हो गया, बस बस क्या निकालना है भैया, कोटि मान। हम जानते हैं Mk Jaiswal बताए थे, क्या बताए थे भैया, जो दस पर घाते में जो लिखा होता पूरा मान ना, वही होता है कोटि मान। इसमें एक जोड़े कि न जोड़े, बोलो भैया वन पॉइंट फाइव है ना, तीन दशमलव एक छः से क्या है, छोटा है, नहीं जोड़ेंगे, क्या होगा, यही कोटि मान होगा। और दस के घात की जो लिखने की जो विधि होती है ना, उसको हम लोग वैज्ञानिक विधि भी कहते हैं। ये मेरे भाई थ्योरी सेशन है, आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा तो जितने भी क्वेश्चन हैं ताबड़तोड़ हम जो पढ़ते जाएंगे समझाते जाएंगे। तो ये हुआ सार्थक अंक और कोटि मान, ठीक है। अब आइए हम लोग बढ़ते हैं गति पर। UPSSSC PET मेरे भाई क्यों नहीं निकलेगा बताओ? पेट मत बोलना कि पेट निकालना है, पेट निकालने तो ऐसे पेट निकल जाएगा, लेकिन मेरे भाई पेट नहीं निकालना है, UPSSSC PET निकालना है और बूंद बूंद से तालाब भरना है, ध्यान देना। अब यहाँ पर भैया बात करते हैं गति की, ठीक है, मोशन, ठीक है। बातें तो मेरे भाई बहुत सारी हैं, लेकिन हम लोग जो यहाँ पर क्या करेंगे भैया, बताएंगे दूरी क्या होता है। अब देखो ये है ननकुआ, ठीक है, बचवा है। अभी क्या किया भैया, घर से जो है निकल गया, कहाँ निकला, स्कूल के लिए, और गया दो किलोमीटर, गया दो किलोमीटर आ गया, घर से आ गया विद्यालय, विद्यालय से आ गया घर। तो दूरी बच्चा बच्चा जानता है भैया, टू प्लस टू कुल पूरा मार्ग की लंबाई को क्या कहते हैं, दूरी कहते हैं। लेकिन अगला आता है भैया विस्थापन। क्या आता है भैया, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट फर्स्ट और लास्ट के बीच की दूरी को कहते हैं। फर्स्ट और लास्ट के बीच की दूरी को क्या कहते हैं भैया, विस्थापन कहते हैं। अच्छा, जैसे मान लो ये घर से निकला था ना, निकला फिर वहीं आ गया, वहीं आ गया, कुछ दूरी मिला, कुछ दूरी हुआ नहीं, मतलब जीरो, जहां से निकला वहीं पर आ गया, मतलब जीरो, लड्डू हो गया। अब देखो मेरे भाई सवाल कैसे आता है, ये वाला सवाल जबरदस्त। हाँ एक बताओ और, ये है भैया अदिश राशि, ये है भैया सदिश राशि, ध्यान देना। इस पर सवाल जो है पेपर में आपके पूछ सकता है, आपको खुद आनंद आएगा, ध्यान दीजिएगा। जैसे मान लो ये बालक है, अपने हाथ में गेंद को लिया, उड़ा दिया, कितना भैया, यच मीटर। चल भैया यच मीटर नहीं पता कि एक मीटर कि दो मीटर, यच मीटर, और फिर उसको जो है हाथ में यह लोक लिया, ले लिया। तो बताना है भैया दूरी कितना होगा, विस्थापन कितना होगा, बताओ मेरे भाई जल्दी बता। यहाँ पर भैया यच गया, यच आया, मतलब हो गया टू यच, और विस्थापन क्या होगा भैया, जीरो होगा। यहीं पे मान दिया होता ना एक मीटर तो कहते टू मीटर, ठीक है, यहाँ पर कहते टू मीटर और यहाँ पे कहते जीरो। एक आया एग्जाम्पल। अब देखो ये वाला, मान लो कोई व्यक्ति है, लड़का है भैया, वो वृत्ताकार मार्ग पर, ठीक है, वृत्ताकार मार्ग पर क्या कर रहा है, दग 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 साइकिल चला रहा है, बाइक चला रहा है, ठीक है। तो मान लो यहाँ से यह चला, ठीक है, चला, तो चलते चलते जब आया आधी दूरी पर, पेपर में पूछता है आधी दूरी पर, मान लो इसकी त्रिज्या कितनी आर है, जब पहुंचा तो आधी दूरी पर, आधी दूरी, ठीक है ना, मतलब सॉरी यहाँ पे मतलब ऐसे बोलेगा कि अर्ध चक्र में, ठीक है, आधे चक्र में, आधे चक्र में, ठीक है, ये पूछेगा, ये नहीं पूछेगा, ठीक है ना। तो आधे चक्र में भैया बताइए दूरी क्या होगा और विस्थापन क्या होगा आधे चक्र में, तो क्या कहोगे? देखो यहां से गया है, ध्यान देना, यहां से गया है, यहां पर आ गया। कहने का मतलब मेरे भाई ये है कि जैसे मान लो ये पूरा चक्कर लगाया होता तो हम लोग कहते हैं टू पाई आर न कहते हैं, ये आधा चक्र न लगाया है तो क्या कहोगे भैया, टू पाई आर नहीं कहोगे, पाई आर कहोगे। अच्छा, विस्थापन कितना हुआ भैया, यहाँ से चार क्या किया था, शुरू किया था और यहाँ पर आ गया है, मतलब ये हुआ आर, ये हुआ आर, कितना हो जाएगा भैया टू आर, मतलब जो है डायमीटर, ठीक है ना, व्यास के बराबर होगा, ठीक है। अब ध्यान देना, और यही कहा होता कि पूर्ण चक्कर में, ठीक है, एक चक्कर लगाना है, ठीक है ना, उसके बाद एक पूर्ण साइकिल के बाद भैया दूरी बताइए और विस्थापन बताइए, तो बच्चा बच्चा कहेगा कि भैया दूरी जो होगा टू पाई आर होगा, पूरा वृत्त की परिधि, ठीक है ना मेरे भाई, टू पाई आर हो गया। विस्थापन क्या होगा, लड्डू होगा। कैसे मेरे भाई, जहां से शुरुआत किया था वहीं पर आ गया ना, तो क्या होगा, जीरो होगा। तो दूरी और विस्थापन के बारे में इतना खेल आप जानते रहिए, पेपर में पूछ सकता है, ठीक है। दूरी जो है कभी भी निगेटिव नहीं होगा, कभी भी जीरो नहीं होगा, लेकिन विस्थापन जो है ना जीरो हो जाता है। बातें बहुत सारी है मेरे भाई, ठीक है। तो UPSSSC PET के लिए जो 2021 में होने वाला है, इसके लिए मेरे भाई इतना, ठीक है, ठीक है। अब आइए बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, इसको मिटाना है तो पहले मिटा लेते हैं मेरे भाई, उसके बाद, ठीक है, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि हमारा वीडियो लंबा बने, जो भी बने ताबड़तोड़ बने, ठीक है। UPSSSC PET marathon class ही समझिए मेरे भाई, ठीक है।
हमारा जो लाइव क्लास भी हो सकता है, लेकिन अभी आप लोगों का सपोर्ट नहीं मिला मेरा भाई। जिस दिन मिलेगा उस दिन हम जो लाइव जो है तहलका मचाएंगे। बस आप लोगों का मेरे भाई जो है सपोर्ट चाहिए। ध्यान दीजिए, यहाँ पर अब बात करते हैं चाल के बारे में, चाल के बारे में, वेग के बारे में और त्वरण के बारे में। उसके बाद चलेंगे गति के समीकरण में, कच्चा चबा के हम लोग खाएंगे, ठीक है ना। फिर गति विषयक नियम में चलेंगे, ठीक है मेरे भाई। चाल क्या होता है? अरे भैया चाल दूरी बटा के समय बच्चा बच्चा जानता है, ये अदिश राशि होती है। और ये क्या होता है भैया? विस्थापन, जो भी बात किए हो ना, तो विस्थापन बटा के समय, अच्छा तो मतलब ये हो गया सदिश राशि। अच्छा, और ये भैया क्या लिखा है, बोलो जल्दी बोलो, त्वरण। अच्छा, तो वेग परिवर्तन की दर को, वेग परिवर्तन की दर को भैया क्या कहते हैं? त्वरण कहते हैं। आपके पेपर में ऐसे पूछ देगा, वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? कच्चा चबा क्या खाओगे आप लोग, क्या कहोगे? त्वरण कहते हैं, ठीक है ना। ऐसे रहेगा कि वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं चाल, वेग, त्वरण, बल। क्या कहोगे मेरे भाई? कहोगे त्वरण, ठीक है। ये तो तुम्हारा हो गया। अब बात करते हैं भैया न्यूटन ने, ध्यान दीजिएगा, न्यूटन ने गति के संबंध में जो है तीन समीकरण दिए थे। यदि मैं पूरा लगूं बताने ना तो कुल सोलह समीकरण है, दिखा दें आइए। देख मेरे भाई, जैसे तुम्हारा प्रथम वाला क्या होता है, v बराबर u प्लस ए टी होता है, और सेकेंड होता है यस बराबर u t plus half A t square होता है, और एक होता है we square बराबर u square plus two A S होता है। ये कब होगा? जब आपकी जो कार है ना, ये जो कार है दग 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 दग, जब बस, बस क्या कर रही है, बढ़ रही है, बाइक क्या है, बढ़ रही है स्पीड, थोड़ा बढ़ रहा है, तब ये प्लस में लेते हो। और यही मेरे भाई कहीं ब्रेक लग जाता है, ठीक है, रुक गया, स्टॉप हो गया मेरे भाई, उस टाइम इसी समीकरण में क्या कहते हो, v बराबर u माइनस ए टी। मेरे साथ साथ बोलो, आपको आ रहा है। यस बराबर क्या बोलोगे, u t minus half A t square, v square बराबर हो जाएगा u square minus two A S. तीन तीन ना हुआ। अब देखो ऐसे भी तो होता है मेरे भाई, जब आप गेंद को जो है ऊपर से छोड़ते हो, ऊपर से क्या करते हो, छोड़ते हो, मतलब जब जो है गेंद जो है ऊपर से जब छोड़ी जाती है मेरे भाई, तो करना कुछ नहीं है, ठीक है। जहाँ पर ए होता है वहाँ पर लिखते हैं जी, और जहाँ पर यस है वहाँ पर लिखते हैं यच, बाकी सारा खेल खेला होबे, वही खेल है। देखो यहाँ पर हो जाएगा v बराबर u प्लस ए टी नहीं, प्लस ए टी नहीं, जी टी हो जाता है। यस नहीं, यच बराबर U T plus half G T square. V square बराबर क्या होगा मेरे भाई, U square plus two G H होता है रे मेरे भैया।
और यही जब हम नीचे से जब फेंकते हैं ना, फेंकते हैं ना मेरे भाई, फेंक दिए ना, तो वहाँ पर क्या होता है, जहाँ प्लस है वहाँ पर कर देंगे माइनस, ठीक है, सारा खेल वही रहेगा, जहाँ प्लस है वहाँ पर माइनस। अब ध्यान दीजिए, यदि कोई वस्तु विरामावस्था से चलती है, चुपचाप खड़ी है, मोटरसाइकिल खड़ी है, कार खड़ी है, तब चलना प्रारंभ करती है, मतलब मेरे भाई यू का मान, यू का मान तुमसे जीरो भरना, इतना बात याद आया। उसके बाद मान लो जो है कोई गाड़ी चल रही है, ब्रेक लगा दी, रुक गई, मतलब अंतिम वेग तुम्हारा क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। उसके बाद मेरे भाई जब ऊपर से जब तुम छोड़ते हो ना, छोड़ते हो ना, तो यू का मान हमेशा क्या लेते हैं, जीरो लेते हैं। इस बात को याद रखना मेरे UPSSSC PET के SCIENCE को देने वाले मेरे शेर जबाज, कच्चा चबा के खाना है, ठीक है। यदि पेपर में सवाल छोटा मोटा आ जाता है, ठीक है, तो आप लोग कच्चा चबा के खाइएगा, हम इस पर सवाल भी बताएंगे, ठीक है। ये तुम्हारा हो गया। अब जब हम लोग जो है नीचे से जब फेंकेंगे, ध्यान देना, जब फेंकेंगे तो भैया अंतिम वेग क्या होगा, देखो यहाँ से गया, दग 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 गया, ऐसे गया, फिर लास्ट में क्या होगा, शून्य हो गया, मतलब अंतिम वेग तुम्हारा शून्य हो जाता है। ये नहीं दे आपके सवाल में ये नहीं दिया रहेगा, आपको अपने से सोचना होगा। ओ गेंद को ऊपर से छोड़ा है मतलब यू जीरो, ओ गेंद फेंका है ऊपर मतलब भी जीरो, बाकी सब मान जो दिया रहेगा उसको भर के निकाल लीजिएगा। देखो तो तीन तीन छः तीन नौ और तीन ये वाला जो है बारह हो गया, बारह हुआ ना। और एक और आता है क्या भैया, टीवें सेकेंड में, टीवें सेकेंड में चली गई दूरी, जिसे पेपर में कहता है, चाहे इसी को लोग कहते हैं यनवें सेकेंड में कहते हैं। कुछ लोग कहते हैं भैया पाँच सेकेंड के बाद कहते हैं, और एक होता है पाँचवें सेकेंड में, ध्यान देना, पाँचवें सेकेंड में चली गई दूरी, पाँच सेकेंड के बाद कहेगा चली गई दूरी भैया, तो ये सब खेल होगा। लेकिन जहाँ लग जाता है वे वे पाँचवें दसवें बीसवें सेकेंड में, तो वहाँ पर लिखोगे आप लोग यस टी इक्वल टू, ठीक है, टी वे हो गया, ठीक है, U plus half A two T minus one, two T minus one, yes हो गया, प्लस हाफ लिखो A two T minus one लिख के उसके बाद कच्चा चबा जाओ, ठीक है। यदि जो है बढ़ता है तो प्लस में, घटता है तो माइनस में। जो घटता है त्वरण उसको कहते हैं मंदन त्वरण कहते हैं। तो गति के बारे में मेरे भैया जो समीकरण है ये हुआ। अब ध्यान देना, इसी के बाद देखो इस पर सवाल भी है, इस पर सवाल भी है, जब सवालों की जब बौछार जब होगी तो बता दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना मेरे भैया, यहाँ पर जो है न्यूटन का, न्यूटन का गति विषयक नियम होता है, थ्योरी है, पूछता है एक नंबर का। तो न्यूटन ने गति के विषय में कुल तीन नियम दिए थे, तीन नियम दिए थे। अच्छा आ जाओ, प्रथम नियम क्या होता है? इस प्रथम नियम को जड़त्व का भी नियम कहते हैं। वो कहते हैं मेरे भैया कि जब कोई वस्तु रेस्ट में है, कहाँ बताएँ, जब कोई वस्तु मेरे भाई रेस्ट में है तो रेस्ट में ही होगा। अच्छा, कोई वस्तु मोशन में है मतलब गति कर रही है तो गति ही की अवस्था में ही रहेगी, मतलब रेस्ट में तो रेस्ट, मोशन तो मोशन, जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। जैसे मान लो, जैसे मान लो मेरे भाई ये जो है किताब है, ठीक है, ये जो है किताब है मेरे भाई, ठीक है। अब इसको हम जो है रख दिए, यहाँ पे रख दिए, ठीक है। अब जब रख दिए भैया तो ये सोमवार को भी ऐसे ही रहेगा, चार दिन बाद आएँगे तो ऐसे ही रहेगा, जब तक कि इस पर कोई जो है बाहरी बल न लगा लिया जाए। समझ रहे हो ना? कोई गति कर रहा है तो गति ही करता रहेगा जब तक कि कोई ब्रेक ना लगा ले। होता है ना, घर्षण बल ना लगे। आप लोग समझदार हैं। तो भैया प्रथम नियम को जो है जड़त्व का भी नियम कहते हैं, इसको जो है आप लोग याद रखे रहिएगा, ठीक है। द्वितीय नियम मेरे भैया जो है जो होता है, ध्यान देना, यफ का मान आता है यम ए। कैसे आया भैया? यफ जो होता है संवेग, ध्यान देना, संवेग परिवर्तन के दर के बराबर होता है, ठीक है मेरे भाई। अब कहोगे ये कहाँ से आ गया, अब थोड़ा सा इसका समझ लो। यफ है ना, तो यफ बराबर हम कह दिए संवेग को कहते हैं पी कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, परिवर्तन है ना, तो डेल्टा लगा दिए संवेग परिवर्तन के दर को। अच्छा ध्यान देना मेरे भाई, तो यहाँ पर संवेग बराबर होता क्या है, क्या होता है, द्रव्यमान गुणे वेग होता है। तो लो मेरे भाई, हम यहाँ पर लिख दिए द्रव्यमान और यहाँ पे लिख दिए वेग बटा के टी कर दिए। तो देखो यहाँ पर क्या भैया, ध्यान दो, वेग है और क्या है, टाइम है ना। तो हम कहीं बताए थे वेग परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं, अरे वही एक्सीलेटर, ठीक मेरे भाई। तो ये तुम्हारा हो जाएगा ए हो जाएगा, यह मैं नहीं आ गया, फादर बराबर माँ नहीं आ गया, ये तुम्हारा हो गया। बल का मात्रक जो होता है न्यूटन भी होता है, एमकेएस में, सीजीएस में क्या होता है, डाइन होता है। एक न्यूटन बराबर टेन के पावर फाइव डाइन होता है। मतलब जब दस के पावर फाइव डाइन जब मिलती है ना तो एक न्यूटन के बराबर होता है। और मेरे भाई इससे निकालोगे तो यम का होता है किलोग्राम और ए का क्या होता है, जल्दी बोलो, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। आप लोग कच्चा चबा के खा जाओगे, मुझे पता है।
ये तुम्हारा मेरे भाई हो गया। अब आता है तृतीय नियम, बड़ी मज़ेदार है। देखो, जब एक वस्तु दूसरे वस्तु पर चोट लग गया, लोग कहते हैं ना, मतलब जब एक वस्तु दूसरे वस्तु पर बल लगाती है ना, तो दूसर का वस्तुआ जो है ना पहले वस्तु पर उतना ही बल लगाती है, लगाती है। तो पहले वस्तु द्वारा लगाए गए बल को एक्शन कहते हैं, और जो वो तुमको मारा है ना, रिएक्शन कहते हैं। आ रहा है? तो एक्शन रिएक्शन का भी नियम पूछता है कि न्यूटन के किस नियम को जो है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। बोलोगे तृतीय नियम को। क्या बोलोगे? न्यूटन के तृतीय नियम को कहते हैं। ठीक है मेरे भाई, अब ध्यान दो, ये तुम्हारा हो गया। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं, आप लोग देखते रहिएगा। राकेट वाला जो है किस पे काम करता है? तृतीय वाले पे काम करता है। अब इसके बाद हम लोग जो बढ़ेंगे बल में, ठीक है। बल क्या होता है, बल के कितने प्रकार होते हैं, घर्षण बल, बहुत सारा चीज़ें हैं, ठीक है। अभिकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल, सारा खेल है। लेकिन मेरे भाई इससे पहले मैं एक चीज़ बताना भूल गया था, बीमा। पाँच मिनट लगेगा, ठीक है, उसको बता लेने दो, ठीक है मेरे भाई, तब आगे बढ़ेंगे। UPSSSC PET या यूपी बीएड जो भी एग्जाम आप देने वाले हो मेरे भाई, अब ध्यान देना यहाँ पर बीमा आ गया। बीमा के बारे में पूरा विधिवत जो है पंद्रह बीस मिनट का वीडियो बना होगा, उसको वहाँ पर जो है अच्छे तरीके से, से देख लीजिएगा, ठीक है, आराम से बताए हैं वहाँ पर। लेकिन मेरे भाई यहाँ पर marathon class के रूप में ताबड़तोड़ हो रहा है, ठीक है ना। आप मुझे ये बताइए, जैसे मान लीजिए कोई घर होता है तो घर में माता पिता होते हैं कि नहीं? जहाँ पे माता पिता होंगे भैया वहाँ पे दो चार बाल गोपाल होंगे कि नहीं? इनको पढ़ाने का लिखाने का सारा जिम्मा कौन लेता है भैया? माता पिता लेते हैं। तो जितने भी सूत्र होते हैं उनका जिम्मा कौन लेता है भैया? द्रव्यमान का यम, द्रव्यमान का यम, लंबाई का यल, समय का, जल्दी बोलो, समय का टी, ताप का थीटा, ताप का थीटा। अच्छा, विद्युत धारा का भैया होता है, जल्दी बोलो क्या होगा? एम्पियर ए होगा। यही सारा खेल है। अब हम लोग क्या करें? कुछ नहीं मेरे भाई, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, देखिए, तुम मुझे सूत्र दो, तुम मुझे सूत्र दो, मैं तुम्हें बीमा दूंगा। तुम मुझे सूत्र दो, मैं तुम्हें क्या दूंगा भैया? बीमा दूंगा। बात समझ आ रहा है मेरे भाई? तो कहने का मतलब यह है कि आप लोग जैसे मान लीजिए किसी का भी, ठीक है, बस यहाँ पे हम जो छिड़क रहे हैं, बढ़िया से देखना होगा मेरे भाई, तो उसमें जाकर प्लेलिस्ट में बना होगा, देख लीजिएगा, क्योंकि मेरे भाई देखिए वीडियो लंबा भी बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई का यल चौड़ाई का यल क्या हो जाएगा मेरे भैया? यल स्क्वायर हो जाएगा। आया?
आयतन का बताइए, ठीक है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई कहते हो ना, तो इसका भी यल, इसका भी यल, इसका भी यल, क्या होगा भैया, यल क्यूब होगा कि नहीं होगा। देखो लंबाई का क्या है, यल है ना, तो इसी लंबाइया में जो है अंदर घुसा हुआ है चौड़ाई ऊंचाई दूरी विस्थापन सब लोग घुसा हुआ है। जहां भी देखेंगे क्या मारेंगे, यल लिख देंगे, तो यल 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 क्यूब हो जाएगा मेरे भाई। आ गया जो है किसका, जल्दी बताओ, आ गया चाल का, तो होता है दूरी बटा के समय, दूरी का यल समय का टी, ये नीचे हो गया, इसको ऊपर ले जाओ तो क्या होगा, यल टी माइनस वन, जो चाल का है वही मेरे भाई जो वेग का भी होता है। फिर निकालोगे त्वरण का तो होता है, ठीक है, जल्दी बोलो क्या होता है, वेग परिवर्तन के दर को ना, तो यहाँ पर लिखोगे वेग परिवर्तन की बीमा बटा के समय ना, तो वेग परिवर्तन का अभी निकाले हो वेग वाला एल टी माइनस वन, और यहाँ पे हो जाएगा टी, इसको मेरे भाई ऊपर ले जाओ, क्या हो जाएगा, माइनस वन पहले से एक माइनस जो है बढ़ जाएगा, एल टी माइनस टू हो जाएगा। आ रहा है कुछ दिमाग में? जब निकालना होगा बल का तो कहेंगे फुफ्फा बराबर अम्मा होती है, यम बराबर यम ए होता है, तो मेरे भाई इसका हो जाएगा यम, इसका हो जाएगा त्वरण है त्वरण, तो भरोगे एल टी माइनस टू, तो कुल मिला जुला के हो जाएगा यम एल टी माइनस टू। कितना बताए मेरे भाई, ऊर्जा, कोई भी ऊर्जा आता है, ठीक है, उसका लिखना यम L two T minus two. गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा आ गया, ठीक है, गति ऊर्जा आ गया, कार्य भी एक ऊर्जा होती है, सबका बीमा क्या होगा, यम L two T minus two. Paper में छेदते हुए आता है मेरे भाई। दाब का तुम मुझे सूत्र दो, यफ बाई ए होता है बल बटा के क्षेत्रफल। यहाँ पर आप जो है बल की बीमा भरो, यम एल टी माइनस टू, ठीक है, अपान क्षेत्रफल का हो जाएगा यल स्क्वायर। इसको ऊपर काटो पीटोगे ना तो क्या हो जाएगा मेरे भाई, ध्यान देना, एक यल से एक यल कटेगा ना तो यम तो बेचारा अकेले है ये है, एक यल बच जाएगा, ऊपर जाएगा, हो जाएगा minus one T minus two. ये हो गया दाब की बीमा। जो दाब का होता है वही प्रत्यास्था गुणांक की का भी बीमा होता है, प्रत्यास्थता गुणांक की बीमा होती है, चाहे यंग वाला हो, चाहे दृढ़ता वाला हो, चाहे आयतनात्मक वाला हो। मेरे भाई यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वीडियो जो लंबा हो चुका है, ठीक है, हम यही आपसे निवेदन करेंगे मेरे भाई कि हम जो फिर आएंगे पार्ट टू में, ठीक है ना, क्योंकि मेरे भाई हम जानते हैं कि मेरा वीडियो जो है अभी नया है, आप लोगों के पास नहीं पहुँचेगा, लेकिन मेरे भाई जब भी पहुंचेगा इस पसीने की कीमत को आप लोग समझिएगा, ठीक है, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अगले पार्ट में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपका दिन शुभ, धन्यवाद।